तो कैसे हैं आप सब लोग? कैरी गार्डन में आपका स्वागत है। यह दो रुपये की चीज़ आपके नींबू के पौधे को फूलों और फलों से भर देगी। सिर्फ दो रुपये में तैयार की गई यह चीज़, और इस चीज़ के इस्तेमाल करने से नींबू का पौधा फूलों और फलों से भर जाता है। जिस नींबू के पौधे में फूल नहीं आता है उस पौधे में से आप डालें तो नींबू के पौधे में फूल फल आने लगेंगे। यदि नींबू के पौधे में फूल नहीं रुक रहा है, मान लीजिए फूल आया हुआ है नींबू के पौधे पर लेकिन वो गिर जाता है, तो आप इस चीज़ को एक बार इस्तेमाल कर लें, आपके नींबू के पौधे एक भी फूल को नहीं गिराएँगे, बहुत ज़्यादा उनमें फल आने लगेंगे। तो ये चीज़ क्या है, सारी जानकारी हम जानेंगे। सामने गमले में रखा हुआ हमारा नींबू का पौधा है और इस नींबू के पौधे में आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इसमें फूल बना हुआ है। अभी इस समय सर्दियों का मौसम चल रहा है, तो देखिए जो नींबू के पौधे होते हैं, जैसे कि मिट्टी में से जो भोजन उठाते हैं, जो मूल्य पोषक तत्व होते हैं, वो पूरी तरीके से नहीं उठा पाते हैं, क्योंकि सर्दी आजकल बहुत ज़्यादा पड़ रही है कोहरे की वजह से। तो देखिए पतझड़ भी शुरू हो जाता है। इस नींबू के पौधे पर पत्तियाँ कम है, फूल ज़्यादा है। तो ये सब हुआ कैसे, हमने इसमें कौन सी चीज़ डाली? तो अब मैं आपको बताता हूँ कि जिस नींबू का पौधा, मान लीजिए कोई भी नींबू का पौधा हो, उसमें फूल नहीं आ रहा है या आ रहा है उसका फूल गिर रहा है, तो इस चीज़ को रोकने के लिए सिर्फ दो रुपये की चीज़ इस पर काम करेगी। वो दो रुपये की चीज़ क्या है, तो चलिए मैं अब आपको बताता हूँ, जिससे आपका भी नींबू का पौधा इस नींबू के पौधे की तरह फूलों से और फलों से भरा रहे। तो चलिए अब हम उस चीज़ के बारे में जानेंगे। आप मेरे हाथ में यह जो सफ़ेद चीज़ देख रहे हैं, एक से दो रुपये में मिलने वाली यह चीज़ है और ये आपको पान वाले की दुकान पर बहुत आसानी से मिल जाएगी। ये हमने ठंडा चूना लिया हुआ है। अब देखिए इस चूने को लेकर हमको क्या करना है, उस पौधे में डालना है। पहले तो जो नींबू का पौधा फल नहीं देता है, आप उसमें ज़्यादा पानी की नमी रखते हैं। नींबू के पौधे में यदि आप ज़्यादा पानी की नमी रखेंगे तो नींबू के पौधे की सिर्फ ग्रोथ होगी, उस नींबू के पौधे में फूल फल कम आएगा। तो देखिए ये इस्तेमाल कैसे करना है, हमने एक गिलास पानी लिया हुआ है, इसमें आधा चम्मच के करीब इसमें हम ठंडे चूने को डाल देंगे और फिर इसे हम उस पौधे में इस्तेमाल करेंगे जो नींबू का पौधा मान लीजिए फूल नहीं देता है, जिसमें कभी फूल फल नहीं आया है। और इसके अलावा आप उस पौधे में भी डाल सकते हैं जिस पौधे में फूल बना हो, उसमें आप डाल दीजिए तो आपके नींबू के पौधे से फूल को पौधा नहीं गिराएगा। ये ठंडा चूना आपको पान वाले की दुकान पर बहुत आसानी से मिल जाता है। तो चलिए इसे हम घोले लेते हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा मूल्य पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि मिट्टी को, हमारी मिट्टी को उपजाऊ मिट्टी बनाता है। तो चलिए अब इसे हम डाल ले लेते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमने 10 दिन पहले नींबू के पौधे में यही चूना डाला था और हमारे नींबू के पौधे में फूल आने लगे, तब इसमें एक आध दो ही फूल थे। तो इस तरीके से आप नींबू के पौधे से फूल फल ले सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.